एम थ्री hindi आत्मा तीन, शरीर, मानस, आत्मा आत्मा में क्या अंतर है? चार मिनट दिखाता है और लिखा जाता है। शरीर, मानस, आत्मा और आत्मा में क्या अंतर है? तो मैं तुरंत स्पष्ट कर दूँ कि बहुत बार एक शब्द का प्रयोग दूसरे के लिए किया जाता है। इसलिए कभी कभी शब्दों के बजाय आपको शब्द के अर्थ की परिभाषा पूछनी पड़ती है। लेकिन कुल मिलाकर सबसे प्रसिद्ध पश्चिमी धर्मशास्त्र की भाषा में सेंट थॉमस एक्विनास की, मैं यही कहूंगा। हमारा शरीर हमारे जैविक जीवन का क्षेत्र है, यह वही है जो पदार्थ से बना है। यह स्पष्ट है, कोई समस्या नहीं है। दूसरे, हमारा मानस हमारे संवेदनशील जीवन का क्षेत्र है, जो कि जानवरों के साथ आम है। यह हमारी भावनाओं का, हमारी संवेदनाओं का क्षेत्र है। यह वह जगह है जहां हमें बुरा लगता है। जब हमें बुरा लगता है तो हमारे पास यहाँ एक संवेदनशील गेंद होती है। चिंता की तरह हम अपने मानस के बारे में बात करते हैं। लेकिन सावधान रहें, इस शब्द का इस्तेमाल कुछ और परिभाषित करने के लिए भी किया गया था। मान लीजिए कि यदि हम स्पष्ट करना चाहते हैं तो मानस से मेरा मतलब जानवरों के साथ साझा किया गया हमारा संवेदनशील जीवन है। दूसरी ओर, हमारा मन वही है जो मनुष्य के लिए विशिष्ट है। जानवर नहीं करते। यह बुद्धि और यह इच्छा मुख्यतः दो संकाय हैं। कुछ ने कहा कि आध्यात्मिक तरीके से हमने जो किया है उसकी स्मृति स्मृति भी है। वास्तव में स्मृति हमारी बुद्धि की एक संपत्ति है जो अपने द्वारा किए गए कार्यों को याद रखती है। इसलिए विश्व स्तर पर हमारी बुद्धि का उपयोग आध्यात्मिक चीजों को जानने के लिए किया जाता है, जैसे कि अनंत की धारणा, अनंत काल की, प्रेम की धारणा, मित्रता की। और हमारी इच्छा, हमारी बुद्धि के आधार पर एक आध्यात्मिक अच्छे की ओर निर्देशित होगी। वह यह आध्यात्मिक भलाई चाहती है। यह प्रेम की क्षमता है, लेकिन आध्यात्मिक प्रेम की है क्योंकि यह किसी की भावनाओं से स्वतंत्र है, भले ही वह हमेशा शुरुआत में इसका उपयोग करता हो, कम से कम युवावस्था में। इससे मेरा मतलब है कि हम प्यार करते हैं क्योंकि हमारे पास एक भावना है। यह समझने में समय लगेगा कि जब भावना चली जाती है तो हम प्यार कर सकते हैं, क्योंकि हम उस व्यक्ति की भलाई चाहते हैं और हमारी आत्मा। मैं कहूंगा कि जब हम मनुष्य में जीवन के इन तीन स्तरों की खोज करते हैं, तो हमें एहसास होता है कि हमें किसी ऐसी चीज की आवश्यकता है जो इस सब के आधार पर कट्टरपंथी हो और जो हमें एक व्यक्ति बनाती हो। इसका मतलब है कि यह वही व्यक्ति है जिसके पास एक उंगली है और जो इसे अभी चुटकी ले रहा है और जो सोच सकता है और सबक दे सकता है। मेरा शरीर मेरा हिस्सा है, यह कोई वहां नहीं है जहां मैं प्लेटो के विचार के अनुसार बैठता हूं और जो मृत्यु के साथ गायब हो जाएगा, जिससे मुझे छुटकारा पाना होगा। यह मेरे होने का एक हिस्सा है। तो हमें एक ऐसे कारण की आवश्यकता है जो इन सबको एकजुट करे, हम इसे आत्मा कहते हैं। और आत्मा, क्योंकि यह जीवन के इन तीन अंशों को उत्पन्न करती है, यह वह है जो उन्हें एकजुट करती है, लेकिन जो उन्हें पैदा करती है, हम एक आध्यात्मिक आत्मा की बात करते हैं। क्योंकि यह हमारे लिए एक मन, बुद्धि और इच्छा के साथ एक आध्यात्मिक प्राणी पैदा करने में सक्षम है। एक जानवर, हम कहेंगे कि उसके पास एक पशु आत्मा है, क्योंकि उसकी आत्मा केवल संवेदनशील जीवन और जैविक जीवन का उत्पादन करती है।
तो शिखर उसकी संवेदनाओं में है, शिकार को पकड़ने की उसकी संवेदनशील बुद्धि है। हम एक पशु आत्मा के बारे में बात कर रहे हैं। जहाँ तक पौधे का संबंध है, चूँकि यह केवल एक जैविक अस्तित्व को अस्तित्व में रखता है जिसमें संवेदना नहीं होती है, हम एक वनस्पति आत्मा की बात करेंगे। यहाँ।